अब चलिए देख लेते हैं सोमवार के दिन क्या है, Midcapnifty का एक्सपायरी है। तो Midcapnifty के अंदर सोमवार के दिन जीरो टू हीरो का सेटअप कौन सा लेवल से बनेगा, गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन पर एंट्री कैसे लेना है और फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कहां पर कॉल बाय करना है और कहां पर पुट बाय करना है और कहां पर ट्रेड को अवॉइड करना है, सारे चीज़ें जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब आप लोगों के सामने Midcapnifty का चार्ट है और यहाँ पर पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फ्राइडे के दिन Midcapnifty के अंदर कैसा कामकाज हुआ है आप लोग देख सकते हैं। ये जो हमारे लिए सपोर्ट था जो कि मेजर सपोर्ट के रूप में कामकाज कर रही थी Midcapnifty के अंदर, आप लोग देख सकते हैं जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन किया तो इतना बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला। अगेन इसी लेवल के ऊपर क्या दिया है, क्लोजिंग दिया है फ्राइडे के दिन Midcapnifty के अंदर। अब Midcapnifty के अंदर तगड़ा डाउनफॉल देखने को मिलेगा या फिर तगड़ा बाइंग देखने को मिलेगा, वो हमें कहाँ से पता लगेगा, वो हमें पता लगेगा वनडे के चार्ट के ऊपर। तो चलिए अब हम पहले चलते हैं वनडे के चार्ट के ऊपर। अब आप लोगों के सामने वनडे का चार्ट है Midcapnifty का, आप लोग देख सकते हैं जो प्रीवियस का यहाँ पर जो हाई है देख सकते हैं कभी भी यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं हुआ है। देख सकते हैं एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, देख सकते हैं यहाँ पर कभी भी हाई जो है ब्रेकआउट नहीं हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो अभी जो Midcapnifty के अंदर ट्रेंड है वो क्या है, डाउन ट्रेंड है। तगड़ा डाउनफॉल कब देखने को मिलेगा Midcapnifty के अंदर, वो हम यहाँ पर लेवल देख लेते हैं। तगड़ा डाउनफॉल देखने को मिलेगा इस लेवल के नीचे, जो कि लेवल है दस हज़ार दो सौ चालीस का लेवल है, जो कि एक मेजर सपोर्ट के रूप में कामकाज करेगी। अगर Midcapnifty के अंदर ये वाला लेवल यहाँ पर ब्रेकडाउन कर जाती है या तो फिर Midcapnifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को तगड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है Midcapnifty के अंदर। जब तक इसके ऊपर कामकाज करती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर क्या रहना है, न्यूट्रल रहना है। तगड़ा बाइंग कब देखने को मिलेगा, वो मिलेगा इस लेवल के ऊपर, जो कि लेवल निकल के आ रही है दस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है। पिछले दो दिन से आप लोग देख सकते हैं इसी लेवल के नीचे कामकाज कर रही है Midcapnifty. तो अगर ये वाला लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट कर जाती है या तो फिर Midcapnifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो आप लोगों को तगड़ा अपसाइड का रैली देखने को मिल सकता है। जब तक इस रेंज के अंदर कामकाज करती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर क्या रहना है, न्यूट्रल रहना है।
ना तो ज़्यादा आप लोगों को सेल साइड के तरफ जाना है, ना तो ज़्यादा आप लोगों को बाई साइड के तरफ जाना है। यहाँ पर आप लोगों को एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, buy on dips sell on rise. यानी कि अगर एक पर्टिकुलर सपोर्ट के पास मिलती है Midcapnifty, वहां पर आप लोग बाई कर सकते हैं, या तो फिर एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस के पास मिलती है Midcapnifty, वहां पर आप लोग सेल कर सकते हैं, यानी कि पुट बाई कर सकते हैं। अब चलो देख लेते हैं सोमवार के दिन के लिए कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रह सकती है इंट्राडे के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो चलिए अब हम चलते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर। अब आप लोगों के सामने पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। अब जो Midcapnifty के अंदर जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है दस हज़ार पाँच सौ बहत्तर का। मान लो कि अगर सोमवार के दिन Midcapnifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल है। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो पहला कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 90 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला पाँच मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तब आप लोग यहाँ पर छोटा सा स्कैल्पिंग कर सकते हैं। स्कैल्पिंग मतलब क्या होता है, यानी कि कम पॉइंटों के साथ मार्केट से एग्जिट हो जाना। तो ऐसे कंडीशन में आप लोग छोटा सा स्कैल्पिंग कर सकते हैं पुट साइड के तरफ। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब फर्स्ट आवर के टाइम पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है, यानी कि सवा बारह बजे तक, और सवा बारह बजे के बाद आप लोगों को जो प्रीमियम यहाँ पर पंद्रह से लेकर के पच्चीस रुपए तक की दिखाई दे देती है, उसे आप लोग यहाँ पर हीरो टू जीरो ट्रेड के लिए जा सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है, जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है उस कंडीशन में। चौथा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला तीस मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 70 पॉइंट तक का रह सकता है। अब मान लो कि अगर सोमवार के दिन Midcapnifty यहाँ पर खुल जाती है, फ्लैट खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना चाहिए, अगर यहाँ पर फ्लैट खुलती है और फ्लैट खुलने के बाद फर्स्ट आवर के टाइम तक यानी कि सवा बारह बजे तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है, यानी कि यहाँ पर एक रेंज बनाती है और उसके बाद नेक्स्ट आवर के टाइम पर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है और जो प्रीमियम आप लोगों को पंद्रह से लेकर के पच्चीस रुपए तक की दिखाई दे, वहां पर आप लोग जीरो टू हीरो ट्रेड के लिए जा सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहां पर डबल ट्रिपल रह सकता है। ध्यान में रखें, अगर सोमवार के दिन Midcapnifty यहां पर फ्लैट खुलने के बाद और एक रेंज के अंदर कामकाज करती है तो आप लोगों को यहां पर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। अब मान लो कि अगर सोमवार के दिन Midcapnifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल निकल के आ रही है 10,375 का, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना चाहिए, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर वेट करना चाहिए। यहाँ पर कंडीशन को समझ ले, गैप डाउन खुलने के बाद जो पहला 15 मिनट का कैंडल होगा, यानी कि जो पहला 15 मिनट का कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 100 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद जब फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है, यानी कि सवा बारह बजे तक कंसोलिडेट करती है और उसके बाद नेक्स्ट आवर के टाइम पर जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर 10 से लेकर के 25 रुपए तक दिखाई दे, वहाँ पर आप लोग जीरो टू हीरो ट्रेड के लिए जा सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर डबल ट्रिपल रह सकता है। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर 50 से लेकर के 60 पॉइंट तक का रह सकता है। तो आशा करता हूँ सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।